साल 1975 दिन था 15 अगस्त और उस दिन रिलिज हुई थी देश की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म सोले 15 अगस्त 1975 को यह फिल्म रिलिज हुई और धमाके दार कमाई की क्योंकि देश के डाकों से तरस्त गाओं की आजादी की लड़ाई लड़ी थी जै और बीरू ने यानि की अमिता बचन और धर्बेंदर की जोड़ी ने आज इस फिल्म के 48 साल हो चुके हैं इसका फिर्मांकन भी अच्छा था फिल्म काफी कमाई की थी और सबसे ज़्यादा थेटर में चलने का रिकॉर्ड भी इस फिल्मे ने बनाया था तो दोस्तो आज की कहानी सोले के नाम सोले फिल्म कहां बनी किस तरह बनी इसके जो नायक थे या हिरो हिरो इन थे वे किस तरह चुने गए थे और या किस तरह तियार की गए थी आज इसकी पूरी जनकारी हम इस वीडियो में डाल रहे हैं तो दोस्तो बने रहे हैं पूरे वीडियो पर आसा है इसे आप जरूर पसंद करेंगे और ज़्यादा ज़्यादा लाइक सेर और सब्सक्राइब ही करेंगे तो दोस्तो चलिए जानते हैं सोले की कहानी इसका डिर्यक्षन रमेज सीपी ने किया था यह फिल्म लोगों को इतनी पसंद आई कि इसे फिल्म की इंटिट्यूट के 2002 के सर्वस्रेष्ट दस भारती फिल्मों के एक सर्वस्रेष्ट में प्रथम अस्थान इसे प्राप्थ हुआ था और 2005 में पचासवे फिल्म फेर पुर्षकार शमरों में इसे पचास सालों की सर्वस्रेष्ट फिल्म का पुर्षकार भी मिला था इस फिल्म के लेखक पटका था शलिम जावेद थे उन्होंने इस फिल्म की कहानी एक मिने में लगबग तियार की थी इसके छायाकार द्वार का दिवेचा थे शंपादक, एसे सिंदे, शंगीत का राहल दे वर्मन थे इस फिल्म के निर्देशन रमेश सिपी ने किया था और कालाकार तो आप जान दे हैं धर्बेंदर, शंजीव कुमार, हेमा माली, अमतावचन, जयावचन, अमजद खान, मुख्य भुमिगा में थे और बाकी इसमें खलनाएक भी थे फिल्म की लंबाई 204 मिनट रखी गई थी, लेकिन जब फिल्म त्यार हुई तो उसे सेंसर बोड द्वारा 198 मिनट की ही बनाई गई थी और यह फिल्म पंदर अगस 1975 को रिलिज हुई थी, इसका निर्मान गुपाल दास सिपी और निर्देशन उनके पुत रमेश शिपी द्वारा किया गया था कहाने संचेप में अगर कहा जाए तो जय और बीरू दो अपरादी हैं यानि चोर हैं जो जेल में बंद होते हैं और वे दोनों बहुत ही बहादुर भी होते हैं इनकी बहादुर से परशन होकर पुरो पुलिश अधिकारी ठाकुर बल्देव सी यानि की संजीव कुमार ने इन्हें अपने गाउं ले आने का ओफर देते हैं जहां डाकु गबर्शी से बदला लेने के लिए इन्हें रखा जाता है गाउं का नाम है रामगड और पूरी सुलता है रामगड गाउं में सिवा निरित ठाकुर सी यानि संजीव कुमार दो चोरो यानि जह और बीरु को अपने शात बुलाते हैं वे इन्हें डाकु गबर्शी को पकड़ने के लिए इनसे सहायता मांगते हैं ऐसे भी गबर्शी पर पचास जार गुरुपे का इनाम होता है बल्देव सी जे और वीरु को 20,000 रुपया एक्ष्ट्रा देने के लिए कहते हैं और वादा करते हैं कि अगर तुमने डाकु गबर्शी से रामगड को अजात किया तो मैं तुम्हें 20,000 रुपया अलग से दूँगा गबर्शी जब गाउं में अनाज लेने के भीज़ देना गबर करोधित हो जाता है और तीनों डाको को पुष्छने पर कि दो आदमी से तुम्हें तरस्त होकर क्यों आए और कहानी इसमें कहा जाता है कितने आदमी थे तो दोस्तों इसतरए इसका डायलोक बहुत फेमस है और इसी डायलोक के अंदर वह तीनों डाको को मार देता है होली का दिन होता है और गबर का हमला हमले में जे और बीरु को पकड़ लिया जाता है इसमें जे और बीरु ठाकुर से मदद भी मांगते हैं लेकिन ठाकुर बल्देव सिंग के मदद न करने पर वे पकड़ लिये जाते हैं लेकिन किसी तरह वे गबर सिंग के बंधन से छुट कर जब आजाद होकर रामगड़ वापस लोटते हैं तो वे वापस अपने देश को जाने लगते हैं तभी वहां बलदेवसी अपनी कुछ वर्स पहले की आप बिती सुनाने आते हैं और उन्हें बताते हैं कि उनकी परिवार पर किस तरह गबर सी ने कहर ढ़ रहते हैं तो फिर जेव और वीरू फिर से रामगड़ में रहने के लिए राजी हो जाते हैं और फिर वे गबर सी से बदला लेने के लिए प्लान बनाते हैं जेव और वीरू गाओं की रिस्ता बना कर रहते हैं किसी को चाचा किसी को मोसी किसी को अबा किसी को फुवा किसी को भाई बना के रहते हैं यहादा की बसंति को अपनी प्रेम का बनाते हैं और अमता वचन बल्देव सुनकी बहु राधा को अपनी प्रेम का मानने लगता है जे ठाकुर की बिध्वा बहु से को पसंद भी करता है और उन्हें देखकर प्यानों भी बजाते रहता है विरू उसी गाउं की बशंती यानि तांगे वाले बशंती को इतना पसंद करने रहता है कि वह पूरी कहानी ही इसमें पलट कर रख देता है और ज्यादर तर फिल्म चलने का कारण ही होती है बशंती और विरू का प्रेम प जाता है और वहीं उसकी मिर्ति हो जाती है अब बीरू गाउं छोड़कर अकेला ही एस्टेसन की और निकल जाता है जहां बशंती उसकी राह देख रही होती है रादा फिर से एक बार अकेली रह जाती है इस फिल्म की सुर्वाती कहानी जब लिखी गई थी तब अमता बच की जंजिर फिल्म रिलिज हो चुकी थी तब शलीम जावेद ने सुर्व की कहानी लिखी थी और कई निर्माताओं को शुनाया था लेकिन सभी निर्माता इस कहानी को सुनकर नकार देते थे किसकी पठकता बहुत ही अजीब है तब उस समय रमेश सिपी ने कहानी को शविक किया था फिर इसकी हिंदिर पांतरन भी बाद में किया गया यह फिल्म अकीरा कुरोसावा की 1954 की फिल्म सेवन समराई की जैसी ही थी और उसी पर फिल्माए गय थी इसमें डखैतिक वेस्टर फिल्मों की अंदाज पर फिल्माया गया था गाउं, ट्रेन, लूट, डखैत, समाजिकता, ठाकुर के परिवार को मारना, गवर से बदला, दो परिवारों की मिलन, चोरों को फिल्म का नायक बनाना और दो गाउं की महिलाओं को अभिनेत्री बनाना, शबी समाजिक पहलों को भी इसमें ध्यान रखा गया था, बशन्ती का रॉल तो काफी मजदार था, इसमें सब का कुछ न कुछ रॉलल रॉल था, कुछ कोमेडियन, कुछ हसी, कुछ मजा, कुछ रूलाई, सबी इसमें साम और शुक का उल्ग को काफी तंक किया करता था, हस्टेपात्र सुर्मा भुपाली का भी जिक्र किया गया है, जो एक डालोग बोलता है, कि मैं अंग्रेज्जू के जमाने का जेलर हूं, इसमें असराणी ने काफी जोर कर इस बात को बड़ी अच्छे अंदास से पेश किया जो फिल्मों को रंग लाने में काफी मदद कर रहा है सोले में गबर अमजद खान को मिला और यह काफी अच्छा भी इसमें रॉल इसनों किया इससे पहले गबर के लिए पहले डैनी डैन जोकपा को चुना गया था गबर का रॉल चंबल नामक पुछतर पढ़कर अमजद खा कर तयारी की थी और उसमें उसने गबर के डायलोग को व्हास किया था जैय का किरदार के लिए सतरदन सिना को चुना गया था लेकिन फिर आमिता बचन को यह रॉल मिला प्रान को ठाकर बलदेव सजिंग के लिए चुना गया था लेकिन फिर संजीव कुमार के लिए इससे चुना गया धरबेंदर भी ठाकुर का किरदार निभाना चाहते थे लेकिन हेμεम बालनी के कारण वे बीरियो के किरदार निभाने को त्यार हुए थे जहां उन्हें बशंती के रूप में हेमामाली के पास रहने का काफी मौका मिल रहा था कहा जाता है वो जान बूद कर डायलोग गलत बोलते थे जान बूद कर अपने किरदार को गलत करते थे ताकि बार बार उन्हें बशंती के पास जाने का मौका मिले और इसी से उन्हें हेमामाली भी अच्छी लगने लगी थी और इसी फिल्म के पांच सल बाद वे हेमामाली से साधी किये थे जयाबादी उसमें माँ बनने वाली थी और फिल्म के दौरान ही भी अविस्यक बचन को उन्होंने जनम दिया था क्योंकि फिल्म के छे महिना पहले उनकी ही साधी हुई थी उसके बाद उनका डायलोग और उनकी फिल्म को 28 साल बनने में लगे थे जिसमें अविसेक बचन का जनम भी इसी फिल्म के बनने के दुरान हो चुका था फिल्म का जगा की बात करें तो शोले फिल्म करनाटा के बंगलोर नगर के पास इस ती छोटे से कस्वे राम नगर के चटानी इलाकों में फिल्माया गया था फिल्म को आशान रास्ते के लिए बंगलोर के राजमर्गों से रामनगर को जोड़ा गया था इसके लिए काफिक खर्च कर वहां से सनक बनाई गई थी जहां से राजमर्ग सुरू हुआ था और रामनगर गाउं से मिलान होता था काफी खर्च हुए थे मुंबई के राज महल की स्टूडियो के पास एक जेल बनाया गया था इस फिल्म की सूटिंग 3 अक्टूबर 1973 को शुरू हुई थी यह फिल्म 3 करोड की लागत पर बनी थी इसका गाना ये दोस्ती 5 मिनिट का दिरिश से था लेकी से फिल्माने में 21 दिन लगे थे यानि की सूट करने में 21 दिनों का शमय खर्च था एक दिरिश में राधा लाल टेन जिलाती है और जै पियानो बजाते हैं इस दिरिश्य को सूट करने में कम से कम जै बहादरूई को 20 दिन लगे थे एक और द्रिश्य था गबर इमाम को बेटे की मारता है इसे सूट करने में भी करीब 19 दिनों का समय लगा था ट्रेन में चोरी का द्रिश्य जो था उसे फिल्माने में लगभग साथ सब्ताह लगे थे सोले फिल्म में स्टेरियोफोनिक साउंट ट्रेक रखने और सतर मिमी वाइज स्क्रिन प्रागरूर्प का उप्योग करने वाली या पहली भारतिय फिल्म थी जिसे सतर मिमी से 90 मिमी के बीच में त्यार किया गया था फिल्म का कपोश्टर भी पुराने फिल्मों से अलग थी इसमें अंग्रेजी की एक टेग लाइन जोड़ी गई थी यानि कि अब तक के सबसे बड़े कलकार अब तक ही सबसे महानतम कहाने यह फिल्म इतनी मसुहूर हुई कि उस में में 15 क्रोर की कमाई कर गए थी 15 सालों तक शेंसर बोर्ट द्वारा इसे पास कर किया हुआ दिरे सी ही दिखाया गया था लेकिन 1990 में इसका ब्रीटिस संसकरन भी एचेस पर दर्श्तित हुआ इसके बाद इसमें एरोस इंटर्टेन्मेंट में दो अलग डिवीडी संसकरन जारी किये गए जिसमें बिना सेंसर की औरमोती के 204 मिनट की यह फिल्म थी और सेंसर बोड की फिल्म सिर्फ 199 मिनट की थी इसी वर्स 1975 को फिल्म में चुपके चुपके भी आई थी जिसमें अमताव चन और धर्वेंदर की कॉमेडियन रॉल थी सोले फिल्म 15 अगस्त 1975 को जब रिलिज हुई तो यह दो सब्तार तक कुछ खास कमाई नहीं कर पाई लेकिन जब अशन्ती के बोले हुए बोल धर्वेंदर के बोल तथा गवर की जुबानी वाली बाके फिमस होने लगे तो यह फिल्म रातो रात सुपर हीट हो गई और इसके अश्टार सुपर अश्टार बन गए 11 अक्टूबर तक यह फिल्म देश में फैल गई थी शोले 1975 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन चुकी थी इस फिल्म को आल टाइम ब्लोकबस्टर का दर्जा दिया गया इस फिल्म ने साठ सुरन जयनती यहां का परदर्शन किर्तिमान बनाया है और सौ से भी ज़्यादा सिनेमा घरों में रज़त जयनती मनाई है मुमई के मिनरवा सिनेमा में यह पांच साल तक लगता रही जो एक फिल्म जगत का विस्व रिकोर्ड है 286 सब्ता चलने वाली यह फिल्म का रिकोर्ड जब तुटा जब सल्मान खान की एक फिल्म आई थी दो जब बारा तक शोले की कमाई लगभग 1.63 अरब रूपी आके गए थे शोले को 9 फिल्म फिर पुर्शकार में नमांकित किया गया था जिसमें सिंदे को सब्रशिष संपादन का पुर्शकार मिला था अमजद खान को बंगाल फिल्म जर्नलिस्ट असेसिन पुर्शकार मिला था इसके कुछ शमाद काफी मशूर हो गए थे जिससे गबर का शमाद कितने आदमी थे जो डर गया समझो मर गया बहुत याराना लगता है बशंती के वोल बीरू का मोशी वाला डायलोग जे और बीरू के बड़ाई वाली सीन सबी डायलोग काफी मसूहर हुए और आज तक की फिल्मों में भी बोले जाते हैं तो दोस्तो कैसी लगी सोले फिल्म की कहानी निर्मान और एक्टर की जनकारी कॉमेंट करके जरूर बताएं क्योंकि फिल्म तो सोले थी देखने माले आज भी हम नए ढ़ंग से देखते हैं तो कि फिल्म काफी मजदार काफी रौनकदार और काफी काश्टिंग अच्छी इसकी बताई जाती है जो हम बच्चे भी देखते हैं जब हम लोगों का जरम भी नहीं हुआ था तर से लेकर फिल्म आज जादू ही बिखे रही है तो चाइनल पर बने रहें वीडियो को जरूर देखें लाइक सब्सक्राइब और सेर जरूर करें दोस्तों आज का वीडियो इतना ही वीडियो काफी लंबी हो गई है तो बने रहें वीडियो पर देखने वाले शवी भाई बंधूओं को धन्यवाद